आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में दिया गया है कि on a winter day sound travel 360 336 metre in one second okay तो हमारी स्पीड ऑफ साउंड दे रखी है एक तरीके से यहाँ पे विंटर में। और find the atmospheric temperature sound speed at zero degree हाँ ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे उसकी स्पीड कितनी है? Three hundred thirty two metre per second okay तो जब उसकी स्पीड 336 मीटर पर सेकेंड है तो हमें फाइंड करना है कि उस टेम्परेचर क्या होगा उस टाइम पे ओके एंड विंटर डे में। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो हमारा जो वेलोसिटी ऑफ़ साउंड होता है, ये क्या होता है? स्क्वायर रूट ऑफ़ टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है? तो अगर यहाँ v1 okay upon v two लिखें तो ये क्या आएगा? अंडर रूट में T one upon root T two okay ये वैल्यू तो v1 हमारे पास कितना दिया हुआ है? V1 की जो वैल्यू है, ये मान लेते हैं 332 और v2 की वैल्यू कितना है हमारे पास? 336 T2 हमें फाइंड करना है और T1 कितना है? 273 केल्विन ओके ये वैल्यू दिया हुआ है। तो यहाँ से T2 find करते हैं, हम फार्मूलाज में पुट कर देते हैं। तो 332 upon 336 is equals to under root में 273 अपॉन टी टू की वैल्यू हमें फाइंड करनी है ओके तो इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं। इन दोनों टर्म को डिवाइड करेंगे तो ये कितना आएगा? Zero point nine eight eight okay under root में two seventy three by T two हमें टी टू फाइंड करना है तो दोनों तरफ़ क्या करते हैं? स्क्वायर कर देते हैं। तो जब इसको स्क्वायर करेंगे तो ये वैल्यू कितनी आएगी? Zero point nine seven six is equals to two seventy three upon T two. This implies that T two की वैल्यू क्या आ जाएगी? Two seventy three divided by zero point nine seven six. तो टू सेवेंटी थ्री को क्या करते हैं? डिवाइड कर देते हैं किससे? Zero point nine seven six से। तो आंसर कितना आ जाएगा हमारा? टी टू की वैल्यू आ जाएगी two seventy nine point six kelvin. Okay, तो देखा जाए तो ये कितने के टी टू अप्रोक्सीमेटली अगर सेंटीमीटर में हम देखें और सेंटी डिग्री सेंटीग्रेड में देखें तो ये अप्रोक्सीमेटली सेवन डिग्री सेल्सियस के इक्वल है। ओके, हाँ, तो सेवन डिग्री सेल्सियस ही हमारा क्या है? Required answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।